अभिशेक के रास से उठा परदा आहिरा को मिला उसका फरीद भाई स्पाय बहू के अपकमिंग एपिसोर में हम देखेंगे कि योहान और सेजल जूमर वाले हाथ से से बच जाते हैं वहीं सेजल समझ जाती है कि ये अभिशेक की ही चाल थी जिसके बाद सेजल एक pathology lab में अभिशेक का DNA sample देती है वहीं आगे हम देखेंगे कि सेजल ने योहान की सलामती के लिए वरत रखा होता है और जब योहान और सेजल का आमना सामना होता है तो सेजल को पता लगता है कि योहान ने भी उसके लिए वरत रखा है वही DNA की reports भी आ जाती है और ये clear हो जाता है कि अभिशेक ही सेजल का फरीद भाई है सच सामने आने के बाद सेजल सोचती है कि अब उसे योहान को सब बता देना चाहिए और सामने रख देना चाहिए फरीद का और अपना रास यही बात करने के लिए वो योहान को किसी सुनसान बिल्डिंग में मिलने जाती है लेकिन जब सेजल वहाँ पहुंशती है तो उसका इंतजार कर रहा होता है फरीद जिसे देखकर वो हका बका हो जाती है अब देखना यह होगा कि क्या फरीद फिर सेजल को मारने की कोशिश करेगा या फिर करने वाला है सेजल से कुछ कंफेस वैल इस दिल्चस्प ट्विस्ट पर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे कॉमेंट के जरीए हमें जरूर बताएं साथ ही टेलिविजिन से जुड़ी सभी लेटेस अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें